आईए बनाते हैं बस 15 मिनिट में ये एगलेस होल वीट कोकोनेट मॉफिन्स जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बस 7-8 चीजों से ये टेस्टी मॉफिन्स तयार हो जाते हैं आज हम इन्हें बनाएंगे कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन में आप इन्हें बिना ओवन के गैस पे भी बना सकते हैं जो मैं आगे वीडियो में बताऊंगी हेलो फ्रेंट्स मैं प्रियंका चौरासिया हैपी कुग बेक चानल में आपका स्वागत करती हूँ सभी इंग्रिडियंट्स को अच्छी तरह मेजर करना है यहां मैंने ले लिया है यह आधा कप गेहू का आटा है जिसे पहले मैंने मेजर कर लिया है और फिर उसके बाद इसे दो से तीन बार चान लिया है इसे हम एक बावल में डाल देंगे और उसी आधे कप से हम यह डेस कोकोनट ले लिया है अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग पाउडर ये वन फोर्थ टीस्पून डाल दिया और एक वापस वन फोर्थ टीस्पून डालेंगे तो आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे और इन सभी ड्राइ इंग्रीडियेंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यहां मैंने 250 ml कप से सारे इंग्रीडियेंट्स मेजर किये हैं अब हम 1 थर्ड कप पाउडर्ड शुगर डालेंगे एक बाउल में और इसमें डालेंगे 1 थर्ड कप यह कैनला अनफ्लेवर्ड ओईल आप कोई भी अनफ्लेवर्ड ओईल ले सकते हैं बट कैनला ओईल बेस्ट है केक्स बनाने के लिए अब इसे हम अच्छी तरह से फेट लेंगे विस्क कर लेंगे तीन से चार मिनिट लगेंगे इसे अच्छी तरह विस्क होने के लिए या फिर आप इलेक्ट्रिक बीटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि दो से तीन मिनिट में इसका काम हो जाएगा और बहुत अच्छी तरह से ओईल और शुगर मिक्स हो जाएगा अब हम इसमें डालेंगे एक तीहाई कप ये दूद ये दूद रूम टेंपरेचर पे होना चाहिए या फिर थोड़ा सा बिल्कुल गरम होगा जिसे लिक वोम मिल कहते हैं वो डाल देंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे मिक्स हो गया है अच्छी तरह वेट इंग्रीडियेंट्स भी अब हम इसमें ये ड्राइ इंग्रीडियेंट्स डाल देंगे आप अनफ्लेवर्ड ओइल के बदले बटर या घी का इस्तमाल भी कर सकते हैं सारा ड्रा इंग्रीडियेंट्स डाल दिया है अब हम इसमें डालेंगे एक चोथाई चमच इलाइची पाउडर जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा मॉफिन्स में क्योंकि हम इसमें कोई एसेंस नहीं डाल रहे है अब हम इसे कटेंट फोल्ड में थर से मिक्स कर लेंग मॉफिन्स का बैटर रेडी है अब हम इसमें कुछ कटे हुए बदाम पिस्ता और काजू डाल देंगे ये देखिए बदाम और काजू पहले हम थोड़ा सा डाल देंगे और इसे उपर से गार्णिश करनी के लिए भी थोड़ा बचा लेंगे आप चाहें तो इसमें जादा भी डाल सकते हैं मिक्स कर लेंगे इसे एक बार और कटेंट फोल्ड मेथट से और ये मफिन्स का बैटर रेडी है आज हम इन मफिन्स को माइक्रोवेव कन्वेक्शन ओवन में बनाएंगे इसलिए यहां मैंने एक मफिन ट्रे ले लिया है जिससे पेपर कप लाइनर से पातन ले ले और उसमें हम एक सेपरेटर रख देंगे और उसके उपर किसी भी काटोरी में ये मफिन्स का बैटर भरके दस से पंदरा मिनेट के लिए बेक करने से आपका मफिन्स गैस पर भी तयार हो सकते हैं कार्टोरीयो में मफिन्स का बैटर डालने से पहले उन् encontrarati तर हम इसे बेक करेंगे ये तो था गैस पर बेक करने का तरीका आज तो हम कन्वेक्शन ओवन में बना रहे हैं इसे मैंने उपर से गार्लिश कर दिया है कुछ कटे हुए बदाम पिस्ता और काजू से दो से तीन बार हम इसे टैप कर लेंगे मफिन स्ट्रे को और ओवन हमने पहल का टाइम सेट करके इसे बेक होने देंगे बारा मिनिट बाद हम इसे चेक करेंगे ये अच्छी तरह से बेक हो चुका होगा पर हम इसे चेक कर लेंगे एक बार इसमें तूथपिक या स्क्यूवर डाल कर ये देखिए थोड़ा सा चिपक रहा है हम इसे वापस बेक करेंग मुफिन स्ट्रे को वापस निकाल लेंगे और इसे वापस प्रीहीट करना पड़ेगा क्यूंकि यह आएफबी का माइक्रोवेव कन्वेक्शन ओवन है 160 degree Celsius पे वापस हम इसे प्रीहीट कर लेंगे और जब तक बीब साउंट सुनाई नहीं देती है तब तक हम इसे वापस नहीं रखेंगे अब बीब साउंड सुनाई दे गई है एक मिनिट में मफिन्स ट्रे को अंदर रख देंगे और बस पांच मिनिट का टाइम सेट करेंगे बट हम इसे तीन मिनिट के लिए बेक करेंगे और तीन मिनिट बाद हम इसे स्टॉप कर देंगे और अपना मफिन्स बनकर तयार हो गया होगा इसका मतलब 12-15 मिनिट में आप यह मफिन माइक्रोवेव कन्वेक्शन ओवन में बना सकते हैं यह देखिए बहुत अच्छी तरह से बेख हुआ है और इसका कलर भी बहुत भी बढ़िया आया है खान में बहुत ही टेस्टी है जब यह बिल्कुल अच्छी तरह ठंडा ह हो जाएगा तब हम इसे डी मोल्ड करेंगे अगर आपके पास आएफबी का ही माइक्रोवेव ओवन हो तो आप इसी तरह इस मफिन को बना सकते हैं या फिर कोई दूसरा ओवन हो तो आप अपने सेटिंग के हिसाब से उसे बेक कर सकते हैं यह देखिए कितना बढ़िया और अच्छा मफिन्स तयार हुआ है बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी बहुत स्पॉंजी बना है और बिल्कुल आपको पता भी नहीं चलेगा कि इसमें हमने गेहू का आटा इस्तमाल किया है और कोकोनेट का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है जो भी खाएगा वो तारिफ किये बीना नहीं रह सकता तो आप इसे जरूर बनाए बस 6-7 चीजों से यह आसानी से बन जाता है घर पे आप इसे बीना माइक्रोवेव ओवन के भी बना सकते हैं जिससे मैंने बताया है रेसिपी पसंदाई हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प इसे बीने थेंक यू फो वाचिंग